स्टूडेंट्स, आज हम स्टार्ट करेंगे chapter nine decimals. So students, मैं आपको बता देता हूँ कि डेसिमल्स क्या होते हैं, उसकी डेफिनेशन बता देता हूँ। So the dot placed between the numerals is called a decimal. Students, आप देखेंगे कि बहुत सारे कभी नंबर्स आपके बीच में लिखे हुए रहते हैं, उनके बीच में अगर डॉट आ जाता है तो उसे हम बोलते हैं डेसिमल। एग्जाम्पल मैं आपको बता देता हूँ, जैसे यहाँ पे देखिए वन ट्वेंटी एट डेसिमल है ये, ठीक है, सिक्स सेवन, ठीक है। तो डेसिमल को हम पॉइंट भी बोल सकते हैं जब पढ़ते हैं कि वन ट्वेंटी एट पॉइंट पढ़ेंगे। और देखिए स्टूडेंट, जो डेसिमल उसके बाद के जो नंबर है तो उन्हें हम डायरेक्टली नहीं बोल सकते कि सिक्सटी सेवन, फिर हमें अलग अलग करके बोलना है one hundred twenty eight point six seven, ठीक है, ऐसे बोलना है। सो इस टाइप के मैं आपको कुछ क्वेश्चन करवा देता हूँ ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाए। सो एक्सरसाइज नाइन पॉइंट वन हम स्टार्ट करेंगे आज। Write the following in figures. Students, यहाँ पर आपको क्या दे रखा है, देखिए न्यूमरल्स दे रखे हैं आपको यहाँ पर, तो आपको क्या नंबर फॉर्म में लिखना है इनको, ठीक है, थ्योरेटिकल फॉर्म में दे रखे हैं। तो टू पॉइंट सेवन टू थ्री, देखिए क्या लिखा है, आगे क्या बोला है, टू पॉइंट, तो टू लिखना है और पॉइंट मतलब डेसिमल लगाना है, तो ये टू पॉइंट हो गया। सेवन टू थ्री, देखिए मैंने आपको बोला था कि पॉइंट के बाद हमेशा नंबर एक एक बोले जाते हैं, seven two three, seven hundred twenty three नहीं बोला है, क्या बोला है, सेवन, तो सेवन टू थ्री। आपको भी ऐसे ही लिखना है, डेसिमल के बाद एक एक नंबर बोलना है, seven two three, seven hundred twenty three नहीं बोलना है। ओके स्टूडेंट, सो ये बात हो गई हमारे क्वेश्चन नंबर फर्स्ट की, जिसमें हमने क्या करा, थ्योरेटिकल फॉर्म को न्यूमरल्स फॉर्म में लिखा। Okay, now question number second इसका जस्ट अपोजिट है। सो स्टूडेंट, आप क्वेश्चन नंबर सेकंड देखेंगे। क्वेश्चन नंबर सेकंड में आपको क्या करना है, write the number name of each of the following. आपको नंबर नेम लिखना है, ठीक है, मतलब इनको क्या करना है, थ्योरेटिकल फॉर्म में लिखना है। सो स्टूडेंट, इसको हम क्या लिखेंगे, क्वेश्चन नंबर फर्स्ट को मैं आपको बता देता हूँ, बी बता देता हूँ क्वेश्चन नंबर सेकंड का क्या है, थ्री पॉइंट जीरो नाइन टू, क्या लिखेंगे, थ्री पॉइंट, ठीक है, डेसिमल क्या बोलेंगे, point zero nine two. Okay, तो आपका आंसर हो जाएगा।